नमस्कार, आप देख रहे हैं sabsetejnews. ठंड के मौसम में अचानक जो हार्ट अटैक की घटनाएं बढ़ चुकी हैं और ऐसे में आपको क्या सजगता अपनानी चाहिए और किस तरह से अपने आप को सुरक्षित रखनी चाहिए, इन्हीं बिंदु पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ शारदा नारायण हॉस्पिटल के डायरेक्टर संजय सिंह मौजूद हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार, नमस्कार, प्रणाम।
आ, सर, आ, अचानक से आ, ये जो दिल के दौरे पड़ने की, हार्ट अटैक की घटनाएं बढ़ गई हैं और कल आ, एक डॉक्टर लखनऊ में जो डॉक्टर पाल हैं उनकी डेथ हो गई, तो किस तरह से देखते हैं जब आ, डॉक्टर ही सुरक्षित नहीं है, फिर आप कैसे एक आ, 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 लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, बहुत अच्छा बिंदु आपने उठाया कि भई डॉक्टर खुद अगर अपना नहीं ध्यान रखेगा तो सोसाइटी को कैसे बचाएगा। पहली बात ये है कि अगर कोई भी हो, चाहे डॉक्टर हो, चाहे आम इंसान हो, अगर हम जिम जाते हैं तो पहला ये प्रिकॉशन लेना है कि हमको अपना हेल्थ हेल्थ चेकअप ज़रूर करा लेना चाहिए कि क्या I am fit for the exercise और नॉट, हम एक्सरसाइज के लिए फिट हैं कि नहीं, तो ये ज़रूर जांच कराना चाहिए।
सही,
और अगर थोड़ी-मोड़ी देखिए, अगर थोड़ी-मोड़ी तकलीफ हो रही है और इसको हम नज़रअंदाज करें, चाहे हम डॉक्टर हो क्यों ना हो, अगर नज़रअंदाज करेंगे, अपने प्रति लापरवाह होंगे तो हमको भी खामियाजा भुगतना होगा।
सही।
तो ये इससे मैसेज जाता है कि चाहे बीमारी, चाहे डॉक्टर हो, चाहे आम इंसान हो, सबको हो सकती है और हर व्यक्ति को इसको लेके सजग होना चाहिए। मैं उसके लिए मुझे बहुत दुख है कि एक डॉक्टर, यंग डॉक्टर को हमने खोया, और लेकिन मैं उसके साथ ये मैसेज भी देना चाहता हूँ कि समाज के चाहे डॉक्टर भी हों, चाहे कोई अधिकारी हो, हर आदमी को अपना टाइमली, जैसे च-, आपकी 25 आप 30 साल 35 साल पे आप सालाना कम से कम एक बार अपना हेल्थ चेकअप जरूर, yearly health checkup जरूर कराएं।
हाँ, yearly health checkup
और साथ-साथ अगर आपको कोई परेशानी होती है तो कई बार लोग कहते हैं नहीं मुझे नहीं हो सकता, मैं बीमार नहीं पड़ सकता, ये बहुत ही गलत चीज है।
ओवर कॉन्फिडेंस जिसको कह सकते हैं।
ओवर कॉन्फिडेंस, हाँ, डॉक्टर में खासकर होता है कि नहीं मैं डॉक्टर हूँ तो मैं कैसे बीमार कैसे हो सकता, या मैं जिम कर से कैसे हो सकता, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ हाँ हाँ, मुझे कैसे कुछ हो सकता है।
आप भी एक आम इंसान हैं, आपको भी उतनी प्रिकॉशन लेना है जो आप दूसरे को बताते हैं, लेकिन अपने पे आता तो नहीं करते हैं। और अपना अगर खान पीन नहीं सही रखेंगे, स्ट्रेस में अगर अधिक यहाँ अपनी लाइफ स्टाइल नहीं सही करेंगे तो ये आम, ये घटनाएं और बढ़ती जाएगी। और ये घटनाएं हम लोग एक, एक संकेत देती हैं कि हम अपनी लाइफ स्टाइल को सुधारें, हम चाहे अपने खान पीन को सुधारें, अगर नहीं करेंगे तो ये सब समस्याएं होंगी। और अपना प्री हेल्थ चेकअप जरूर कराते रहें।
अच्छा, ज- आपने कहा कि ओवर कॉन्फिडेंस, जो बॉडी बिल्डर होते हैं, जो अपने आप को बहुत एनर्जेटिक समझते हैं, कभी-कभी उनकी भी हार्ट अटैक से मौत हो जाती है, तो इस पे का, क्या देखना चाहिए?
जी। देखिए पुनीत जी, बहुत अच्छा, हाँ, बहुत अच्छी बात आपने कहा। देखिए, बॉडी का बाहर का शेप और भीतर का हार्ट दोनों में डिफरेंस है।
हम्म।
हो सकता है कि आप एक्सरसाइज करते हो, आपकी बॉडी मस्कुलर है, आप बहुत ब-, डंबल कर रहे हैं, जिम कर रहे हैं, आपकी बॉडी, लेकिन आप कार्डियक नहीं कर रहे हैं, आप दौड़ नहीं रहे हैं, आप कोई गेम नहीं खेल रहे हैं, आप कोई एक, आप फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, जिसको, हाँ, जिस, बस, बस, तो जिसको एरोबिक हम लोग कहते हैं, तो एरोबिक करना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि हार्ट पंप तभी करेगा जब ए-, एरोबिक एक्सरसाइज करेंगे।
हम्म। फिजिकल एक्टिविटीज बहुत नहीं है, बस वो जिम का एक दो घंटे का। हाँ, पंप करेगा, एरोबिक करेगा।
तो हमने देखा है कि बहुत से लोग केवल अपना बिना ज-, ट्रेनर के केवल अपनी बॉडी को दिखा, आज का शौक हो गया कि बॉडी दिखाएं, उसके लिए स्टेरॉयड ले रहे हैं, उसके लिए गलत प्रोटीन ले रहे हैं, ये भी नुकसान कर हाँ, ये भी नुकसान कर आप अगर कम समय में सोचते हैं कि बहुत अच्छी बॉडी बन जाए, हम स्टेरॉइड लेके बनाएँ या कुछ ऐसा करें तो वो आपके हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है।
हाँ, बॉडी, हाँ, बढ़िया है, स्पोर्ट्स दिखे, वो भी नकारात्मक नुकसान कर रहा है।
आप बिना डॉक्टर की सलाह और बिना एक स्पेशलाइज़्ड ट्रेनर की सलाह के कोई भी जाता हो एक्सरसाइज़ करने जाए और जितना करना उतना ही करे। कई लोग सोचते हैं कि हम 5 दिन में ही बना लेंगे, ये बहुत एक लंबा अ, व ट समय देना होता है।
समय देना पड़ेगा उसके लिए, हाँ।
आप जब तक वो समय नहीं देंगे, एक स्पेशलिस्ट की सलाह नहीं लेंगे, तब तक आप आप बार-बार ऐसी घटनाएँ होती रहेंगी।
अच्छा देखिए, आप आप स्वयं जिम करते हैं, बहुत फिट रहते हैं और ऐसे में जैसे लोग बहुत जल्दी अपने वज़न को घटाते हैं।
जी, जी। जी। जी।
ऐसे करते हैं कि खाना छोड़ देते हैं और लगातार वो उनके वज़न गिरता है। तो एक डॉक्टर के हिसाब से क्या एक पैमाना है कि इतने दिन में इतना वज़न लूज़ करना चाहिए?
हाँ, हाँ, देखिए अगर आपकी काम करने की शैली क्या है, आप क्या काम करते हैं, अगर आप आपका मेंटल वर्क है आपका तो एकाएक अगर आप व खाना छोड़ देंगे तो आपकी बॉडी में उसके साइड इफ़ेक्ट आने लगेंगे। आप खाने की आपकी कैलोरी आप डायटीशियन से अपनी कैलोरी बना लीजिए, आप फिज़िकल मूवमेंट कितना है, आपका मेंटल वर्क कितना है, आपको कितनी कैलोरी की आवश्यकता है और नहीं अगर मान लीजिए आपके पास इतना तो इतना ज़रूर ध्यान रखिए कि एकाएक सडनली आप कोई भी चीज़ एक एकाएक एपेटाइट कर देंगे, एकाएक खाना छोड़ देंगे, तो आपके लिए नुकसानदायक हो जाएगा। आप धीरे-धीरे करिए, कोई भी चीज़ बॉडी को भी एडजस्ट होने में समय लगता है। आप धीरे-धीरे अपनी डाइट कम कर लीजिए, फ्रूट्स लीजिए, आप वेजिटेबल्स लीजिए, सलाद का सेवन करिए, ये सब चीज़ें लेते रहिए। लेकिन कई लोग देखें नहीं 24 घंटे की फास्टिंग, इंटरमिटेंट फास्टिंग ये ये कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ही प्रूव्ड है, कोई स्टडी ऐसी प्रूव्ड नहीं है। हम लोग जब तक कोई ए गाइडलाइंस नहीं बनती, कोई स्टडी प्रूव नहीं होती है, तो आजकल यूट्यूब पे और तमाम लोग ऐसा ड डालते रहते हैं, लेकिन हाँ, वो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं मानते हम लोग। हम लोग की गाइडलाइंस ये कहती है कि आप डाइट अपने हिसाब से लीजिए, अपना जितना हमारा वर्क है उतनी डाइट लें। हम लोग भी डाइट को बहुत कंट्रोल में रखते हैं, एक्सरसाइज़ भी अपने लिमिट में करते हैं, अपनी बॉडी के आप अपनी बॉडी को समझिए। पुनीत जी सबसे ज़रूरी क्या है कि अपने बॉडी को खुद समझना। अगर हमको लगता है कि हमको 10 कदम 11वें अ, कदम में चलने में मुझे तकलीफ हो तो आप तुरंत चेकअप कराइए।
हम्म। दिक्कत हो रही है, हाँ। ये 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 पॉइंट वाली हाँ हाँ।
ये मत सोचिए मुझे नहीं हो सकता हाँ, ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो इस पे ज़रूर गौर करना चाहिए, इस पर हाँ, हाँ, फिर मुझे नहीं हो सकता, ये नहीं कोई माने।
उस पे हिट नहीं करना चाहिए और आगे नहीं उस पे जाना चाहिए, हाँ, नहीं हो सकता है।
हम चाहे कितना भी एक्सरसाइज़ कर लें, हम चाहे कितना भी फिट रहें, कितना भी डाइट कंट्रोल कर लें, लेकिन मुझे भी अगर कोई तकलीफ होती है तो हम रेगुलर चेकअप कराते रहते हैं, अपना भी चेकअप कराते हैं, लोगों को भी सलाह देते हैं कि आप अपना चेकअप कराइए, क्योंकि अगर आप चेकअप नहीं कराएँगे तो आपका हो सकता है कोई बीमारी हो, कोई कंजेनाइटल बीमारी हो, हो सकता है कि हमारी पैदाइशी कोई कोलेस्ट्रॉल अधिक हो या कोई आर्टरी हमारी ब्लॉकेज हो, प कई बार जेनेटिक भी होता है।
मतलब हार्ट अटैक से बचने के लिए अगर डॉक्टर संजय सिंह को पाँच चीजें बतानी चाहिए जिस जिससे वो बच सकें तो क्या क्या है?
देखिए पहली चीज़ डाइट, जैसे हमने बताया डाइट का अपना कंट्रोल करिए। दूसरी चीज़ एक्सरसाइज आप करिए, डेली आप 30 मिनट्स एक्सरसाइज करिए, कोई गेम खेलिए। चौथी चीज़ एक अच्छी नींद होनी चाहिए आपको। पांचवी चीज़ स्ट्रेस फ्री रहिए, तनाव मुक्त रहिए, दोस्तों के साथ हँसते बोलते रहिए, खुश रहिए, एक जैसे भी आप जीवन खुश रख सकते हैं। ये पांच चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आप हार्ट अटैक से अपने आप को बचा सकते हैं।
देखिए डॉक्टर संजय सिंह ने कितनी बढ़िया बात बोली है, पाँच चीजें बताई। अगर पाँच चीज को आप फॉलो करते हैं तो आप हार्ट अटैक से बच सकते हैं और एक खुशनुमा माहौल में अपने परिवार के साथ अच्छी जिंदगी व्यतीत कर सकते हैं। तमाम खबरों के लिए बने रहे sabsetejnews के साथ। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।